नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, जो 11 तारीख को पेपर हुआ था DSSSB PRT वाला, उसमें बेलन के तो क्वेश्चन आए थे, साथ में गोले के भी क्वेश्चन देखने को मिले, जो सेकंड शिफ्ट थी। सुबह वाली में ओनली बेलन के थे। तो बेलन की तो वीडियो हम डाल चुके हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत लिंक मिल जाएगा, जिसने नहीं देखी है देख सकता है। तो इसमें हम गोले के कर लेते हैं। गोले के करने से पहले हम क्या है, फॉर्मूले बता देता हूँ, तो आपको फॉर्मूले का स्क्रीनशॉट ले लेना है या कॉपी ले लो, उसमें नोट कर लेने हैं। तो आप सभी को पता है, ठीक है, जिसको हम स्पेयर बोलते हैं, गोला हो गया, ठीक है भाई। तो ये हमारी क्या हो गई, आर हो गई, क्लियर। तो इसके हम डायरेक्ट क्या है, फॉर्मूले पर आते हैं। तो फॉर्मूले पर आएंगे तो देखिए, डायरेक्ट ज़्यादा समय न वेस्ट करते हुए एल एस ए कितना हो जाएगा, टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। इसका वॉल्यूम कितना होता है, हिंदी में आयतन बोलते हैं, four by three pi R cube हो जाएगा। अगर आपको जो खोखला स्पेयर होता है, इंग्लिश में होलो स्पेयर या खोखला स्पेयर बोला जाए, तो मैं लिख लेता हूँ होलो स्पेयर का फॉर्मूला क्या होगा, जैसे कि ये है, ठीक है, ये आर हो गई, इस प्रकार से ये बड़े वाली आर हो जाएगी, ठीक है। तो जो खोखला स्पेयर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, फोर बाई थ्री पाई बड़े वाली आर और छोटे वाली आर का क्यूब, ठीक है। तो ये होता है, ये खोखला स्पेयर का हो गया, ये वॉल्यूम का हो गया, ये टीएससी का हो गया। टोटल स्पेस और एरिया जिसको हम संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बोलते हैं, वॉल्यूम को आयतन बोलते हैं, होलो स्पेयर को हम खोखला गोला बोलेंगे। तो अब आते हैं हम क्वेश्चन पर, ये फॉर्मूले आपने लिख लिए, तो अब हम डायरेक्ट क्या है अपने क्वेश्चन पर आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, यदि एक गोले की त्रिज्या में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। तो यहाँ पर गोले में कितने की भी वृद्धि हो तो हम डायरेक्ट करेंगे। डायरेक्ट क्या है फॉर्मूला, ट्रिक से two x plus x square upon सौ कर देंगे। टू एक्स का मतलब, एक्स का मतलब है जितने की वृद्धि हुई है या कमी हुई है, तो two into five plus x square मतलब क्या है, पाँच इंटू पाँच अपॉन कितना हो जाएगा सौ। तो पाँच दूनी दस प्लस कितना हो जाएगा ये, तो आप सभी को पता ही है कि जीरो पॉइंट पच्चीस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा हमारा टेन पॉइंट टू फाइव जो है, इतने की इसकी क्या है वृद्धि हो जाएगी, राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से जहाँ पर वृद्धि या कमी हो गोले में तो ये आप याद कर सकते हो जो आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल है, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, यदि दो गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ पच्चीस के अनुपात में है तो उसके आयतनों का अनुपात क्या होगा? आयतन का मतलब पूछा उसने, वॉल्यूम पूछा है, तो इसमें भी हम डायरेक्ट ही करेंगे। जैसे कि वॉल्यूम वन दे दी उसने मेरे को और वॉल्यूम टू दे दी। वॉल्यूम वन कितनी दी मेरे को? चार, और वॉल्यूम टू कितनी दी मेरे को? पाँच। इनका क्या हो जाएगा? रूट हो जाएगा। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? अभी मैंने बताया four by three pi r cube, और सेकंड का भी four by three pi r cube हो जाएगा। फोर बाई थ्री से फोर बाई थ्री चला जाएगा, पाई से पाई चला जाएगा, बचेगा तो हमारे पास आर क्यूब ही। तो इसलिए मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, क्या हो जाएगा? डायरेक्ट डायरेक्ट हो जाएगा इनका क्यूब। तो इसका रूट कितना हो जाएगा? दो, पच्चीस का रूट कितना हो जाएगा? पाँच, इसका क्यूब आ जाएगा। तो दो का क्यूब कितना हो जाएगा? आठ, और पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा भाई? एक सौ पच्चीस। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, इनका अनुपात कितना हो जाएगा? आठ रेसो एक सौ पच्चीस। तो इस प्रकार से हमने डायरेक्ट कर लेना है। डायरेक्ट आपको ये याद रखना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल जो भी दे रखा है उसका रूट करके क्यूब कर दो, तो डायरेक्ट हम इस प्रकार से कर लेंगे। थोड़ा स्पीडली करवाऊंगा क्योंकि आपका पेपर नज़दीक है, ज़्यादा डिटेल से मैं नहीं बताऊंगा, तो ज़्यादा डिटेल से तो फिर लंबी वीडियो हो जाएगी। नेक्स्ट है, तीन गोलाकार गेंद जिनकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है, उनको पिघलाकर एक गोलाकार गेंद बनाई जाती है, तो उसकी त्रिज्या कितने सेंटीमीटर होगी? उसने क्या बोला, जो तीन गोलाकार गेंदें हैं ना, उसने उनकी त्रिज्या बता दी कितनी कितनी है, उनको पिघला दिया और उनको पिघलाकर क्या कर दिया, एक नई गेंद बना दी, तो उसकी त्रिज्या बताओ क्या है। तो इसको भी हम ट्रिक से करेंगे भाई, बेसिक से बताने की जरूरत नहीं है, मैं ट्रिक से ही बता दूंगा। डायरेक्ट अगर आपके सामने इस प्रकार का प्रश्न आता है क्या हो जाएगा, डायरेक्ट हम क्या है वही क्यूब हो जाएगा, क्योंकि four by three pi r cube होता है। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ आर क्यूब प्लस are त्रिज्या वन प्लस त्रिज्या टू का क्यूब प्लस त्रिज्या थ्री, मतलब कि रेडियस। तो हमारी रेडियस फर्स्ट कितनी है थ्री प्लस सेकंड कितनी है फोर प्लस कितनी है फाइव, तो इसका क्यूब इसका क्यूब इसका क्यूब, तीन का क्यूब कितना होता है और चार का क्यूब कितना होता है और पाँच का क्यूब कितना होता है आप सभी को पता है, ठीक है। तीन का क्यूब कितना हो जाएगा सत्ताईस, चार का क्यूब कितना हो जाएगा चौंसठ, पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस। इन तीनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा दो सौ सोलह आ जाएगा। दो सौ सोलह किसका क्यूब होता है, छः का क्यूब होता है। तो राइट आंसर हमारा कितना हो जाएगा सिक्स। तो जो हमने नई गेंद बनाई है उसकी रेडियस कितनी हो जाएगी सिक्स सेंटीमीटर जो हमारी रेडियस हो जाएगी। बस आपने क्या है ये फॉर्मूला देख लेना है, दिखाई दे तो डायरेक्ट क्या है ये फॉर्मूला लगा देना है, ठीक है भाई, क्लियर मेरे ख्याल से आप कर लोगे। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि क्रमशः छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर तथा आर सेंटीमीटर, उसने क्या है तीसरी आर सेंटीमीटर दे दी। त्रिज्या वाले तीन गोलाकार धातु गेंदों को पिघलाकर 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक ठोस गोला बनाया जाता है। अब की बार पिछले क्वेश्चन में क्या था, उसने जो हमने तीसरी इनको पिघलाकर जो नई गेंद बनाई थी ना वो पूछा था। अब की बार इसने क्या पूछा है, इसने मेरे को दे दिया कि पिघलाकर ना 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला गोला बनाया जाता है, तो जो उसकी तीसरी त्रिज्या नहीं बताई है ना उसको उसने आर सेंटीमीटर ही रखा है, तो उसका मान बताइए क्या है। तो देखिए बात इसको भी हम ट्रिक से ही करेंगे सारे क्वेश्चन। तो क्या ट्रिक से हो जाएगा, कितने सेंटीमीटर पिघलाकर बन जाता है, जो नई गेंद है वह बन जाती है बारह, तो वही four by three pi r cube हो जाएगा और बाकी कट जाएँगे, तो इसका क्या लिख दूँगा मैं, क्यूब लिख दूँगा। इसी प्रकार से यही गोल में कितना हो जाएगा, छः का क्यूब प्लस आठ का क्यूब प्लस आर का क्यूब, क्योंकि तीन दे रखी है उसने रेडियस, तो बारह का क्यूब कितना होता है, सत्रह सौ अट्ठाईस होता है, ठीक है। छः का क्यूब कितना होता है, दो सौ सोलह होता है, प्लस पाँच आठ का क्यूब कितना होता है, पाँच सौ बारह होता है, प्लस आर क्यूब हमने निकालनी है, पाँच सौ बारह और दो सौ सोलह को इस तरफ आके माइनस का हो जाएगा, तो आर क्यूब मेरे पास कितना बच जाएगा, एक हज़ार बच जाएगा, और आर कितना आ जाएगा मेरे पास, दस सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक हज़ार आर को रखूँगा तो मैं रूट चला जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा, तो एक हज़ार किसका क्यूब रूट होता है, दस का होता है, तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको भी हम क्या है ट्रिक से कर लेंगे भाई। बिल्कुल थोड़ा आपको लग रहा होगा जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ, पर आप रोक कर देख सकते हो किस प्रकार से किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ठोस गोले की त्रिज्या टेन सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर त्रिज्या की छोटी गोलियाँ बनाई जा, कितनी गोलियाँ बनाई जा सकती हैं? उसने पूछा कितनी गोलियाँ बनाई जा सकती हैं, ये पूछा आपकी बार। क्या बोला, एक ठोस गोले की त्रिज्या टेन सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर two point zero point two centimetre त्रिज्या वाली कितनी छोटी छोटी गोलियाँ बनाई जा सकती हैं? तो सिंपल है, देखिए four by three pi r cube formula होता है, पहली कितनी दी उसने रेडियस टेन सेंटीमीटर, तो मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। फिर इसे पिघलाकर जो बना उसकी रेडियस कितनी दी उसने ज़ीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर, फॉर्मूला तो वही रहेगा, तो ज़ीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। और कितनी गोलियों को मैं एन या एक्स नाम दे लेता हूँ। फोर बाई थ्री पाई से फोर बाई थ्री पाई बच जाएगा, इनकी मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा। इस प्रकार जीरो पॉइंट टू का क्यूब कितना हो जाएगा, अगर मैं इसको सोल्व करूँ दशमलव को, तो देखिए दो बटे दस हो जाएगा, दो एकम दो, दो पंजे दस हो जाएगा, तो एक बटे पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा, एक का तो क्यूब एक ही रहेगा, पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। तो कितना मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ, इस जीरो पॉइंट टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एक बटे एक सौ पच्चीस। और मैंने गोलियाँ कितनी बनाई जा सकती हैं उसको एन नाम दिया था। इस तरफ आके ये मल्टीप्लाई का हो जाएगा तो कितना हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एक सौ पच्चीस ट्रिपल जीरो। ठीक है भाई, ये हमारा क्या है, राइट आंसर हो जाएगा। इतनी हम गोलियाँ बना सकते हैं, एक लाख पच्चीस हज़ार गोलियाँ हम बना सकते हैं। अगर आपके सामने इस प्रकार का भी सवाल आता है कि आप कितनी गोलियाँ बना सकते हैं तो आप ये भी सवाल आसानी से कर सकते हो। अब एक क्वेश्चन मैं खोखले गोले पर भी करवा देता हूँ जो मैंने लास्ट फॉर्मूला लिखवाया था कि एक खोखले गोले की बाहरी और आंतरिक त्रिज्या 12 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है और एक सेंटीमीटर वस्तु का वजन कितना है, 6.3 ग्राम है। एक सेंटीमीटर क्यूब वस्तु का वजन बताया उसने, तो खोखले गोले का जो टी एस से बाहर है वह बताइए क्या रहेगा। तो उसका मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, खोखले गोले का क्या फॉर्मूला रहेगा। अगर आप सभी ने ऊपर देखा होगा तो four by three pi R cube और आर क्यूब मैंने बताया था, फॉर्मूला बताया था। तो इस प्रकार से मैं लिख सकता हूँ फोर बाई थ्री पाई की वैल्यू बाईस बटे सात इंटू एक जो बाहरी आर उसने दी है कितनी दी है बारह, तो बारह का क्यूब, अंदर जो आंतरिक आर है वो कितनी दी है उसने, स्मॉल are आठ दी है तो आठ का क्यूब इंटू एक सेंटीमीटर क्यूब वस्तु का वजन कितना दिया उसने सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम, तो सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम हमारा आ जाएगा। अब मैं ग्राम को किलो में बदलूंगा तो कितने से, हज़ार से भाग कर दूंगा, ठीक है। और इस प्रकार से मैं इसका दशमलव भी हटाऊंगा तो अपॉन में टेन आ जाएगा। तो इस प्रकार से बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस होता है, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है। सत्रह सौ अट्ठाईस में से पाँच सौ बारह को लेस करूँगा तो मैं लिख सकता हूँ फोर बाई थ्री इंटू बाईस बटे सात, ये कितना हो जाएगा इंटू बारह सौ सोलह अपॉन कितना आ जाएगा भाई, मेरा आ जाएगा हज़ार। हज़ार क्यों आया, क्योंकि ये ग्राम में थी ये वस्तु तो मैंने किलोग्राम में बदल ली, और इंटू क्या है तिरसठ बटे दशमलव उठाया टेन। अब आप इसको कट करोगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है, बत्तीस point one zero two four kilogram आपका राइट आंसर आ जाएगा। बस ये तो आपने क्या है कट करना था अपने तरीके से, बाकी आपका सवाल तो यहीं पर ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर बस आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी थी, मैं फिर बता देता हूँ एक बार कट करके। फॉर्मूला तो मैंने बता ही दिया था, यहाँ पर दो चीज़ें ध्यान रखनी थी। फोर बाई थ्री पाई था, पाई की वैल्यू भी लिख ली हमने। अच्छा बढ़िया यार की भी लिख ली हमने, भाई बारह का क्यूब माइनस आठ का क्यूब भी लिख लिया। अब ये भी हमने दे रखा है, लिख लिया।
अब कहीं आप क्या है इसका दशमलव उठा के ओनली टेन कर दो, तो एक चीज़ ध्यान से देख लेनी है, ये ग्राम में दी है तो किलोग्राम में बदलने के लिए क्या मैं हज़ार से और क्या है डिवाइड कर दूंगा। तो अब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका राइट आंसर आपके सामने होगा। तो इस प्रकार से मैंने गोले के भी क्या है आपके सामने क्वेश्चन करवा दिए हैं। इससे पहली वीडियो हमने जो बेलन के थे, cylinder वाले थे, वह डाल दिए थे। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत और कमेंट्स में लिंक मिल जाएगा, वो जाकर भी देख सकते हो। तो thank you student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।